Hey everyone, welcome to Wise Stock Research. मेरा नाम है mukul choudhary and the daily analysis is here. So traders, कल ट्यूसडे है, मतलब फिन निफ्टी की एक्सपायरी है। सो कैसे प्लान करना है उसके बारे में बात करते हैं। सो पहले सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं निफ्टी से। निफ्टी में मैंने 15 मिनट का चार्ट ओपन किया हुआ है। एक बार पहले डेली चार्ट देख लेते हैं। डेली चार्ट में आप देख सकते हैं एक इनसाइड बार बना है। इसका मतलब ये है कि एक बड़ा मूव इधर साइड आ सकता है। अब ओवरऑल जो ट्रेंड है वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि मार्केट रिकवर कर रही है। अब मार्केट क्या कर रही है, मार्केट अपने रेजिस्टेंस के पास आ गई है और वहीं से मार्केट क्या कर रही है, थोड़ा कंसोलिडेट कर रही है। जनरली मार्केट चलती कैसे है, ऐसे, राइट। अब यहाँ पर मार्केट ऐसे हो सकता है या फिर यहीं से नीचे आ जाएगी। अब इस रीजन में जो कि रेजिस्टेंस का रीजन है, यहाँ पर दो चीज़ें होंगी, या तो मार्केट यहाँ पर डब्ल्यू बना के ऊपर निकलेगी या फिर एम बना के नीचे जाएगी। ओके, ये तो डेली का हिसाब हो गया। अब हम आते हैं 15 मिनट पर। 15 मिनट पे एक चीज़ को समझते हैं। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है, नहीं भी करता तो भी पैटर्न बन रहा है यहाँ पर। अब आप देखिए यहाँ क्या हो रहा है। एक चीज़ आप सबसे पहले समझो, अगर आप यहाँ, यहाँ देखोगे, यहाँ देखोगे, यहाँ देखोगे और यहाँ देखोगे, जो भी क्लोज हो रहा है वो प्रीवियस डे लो के ऊपर है। तो एक चीज़ क्लियर है कि हाइज पे आ रही है सेलिंग, बट लोज के नीचे वो सेलिंग फेड आउट हो रही है। मतलब जो बेयर्स हैं या कुछ हैं वो या तो प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं या फिर उतने इम्पैक्टफुल नहीं है कि मार्केट को नीचे लेके जा पाए। तो अभी हम ये चीज़ डिसीजन नहीं ले सकते कि यहाँ से मार्केट गिरेगी गिरेगी। अब इसका दूसरा पहलू क्या है, बड़े बार्स को देखते हैं हम। बड़े बार्स का हाई पकड़ो और बड़े बार का लो पकड़ो। ओके, ये तो बार नंबर 1 हो गया। दूसरा बड़ा बार कहाँ है, बार नंबर 2। ओके, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अब एक चीज़ बहुत कॉमन हो रही है यहाँ पर कि बार 1 जब बना उसके बाद रिकवरी भी आई तो 50% से फेड आउट हो गई। क्लियर। बार 2 बना तो 50% से फेड आउट हो गई। तो उसका मतलब क्या हो रहा है कि जब ये बड़ी कैंडल्स आ रही हैं उसके बाद मार्केट रिकवर नहीं कर पा रही उस लेवल पे। And Nifty is the strongest among Fin Nifty या bank Nifty. Okay, bank Nifty में तो गेम ही अलग है, निफ्टी तो फिर भी फाइट बैक कर रही है, बट जिस टाइप की कैंडल्स बन रही हैं और उसके बाद जैसी कैंडल्स यहाँ आ रही हैं वो ये दर्शा रही है कि मे बी कल ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी और मार्केट में एक बड़ा मूव आएगा नीचे के साइड। ओके, ये मैं, आ, एक आपको दोनों साइड का विजन दूंगा, मैं अपना परसेप्शन कोई आप पे थोपने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। जो भी चार्ट दिखा रहा है हम उसके बारे में बात करेंगे। अभी यहाँ पर चार्ट एक चीज़ कहता है कि जो प्रेशर है वो डाउन साइड पे है। Why? Due to bar number one and bar number two. और रिकवरी अगर आप देखेंगे even after this bar recovery 50% पे फेड आउट हो गया और नीचे आ गई। यहाँ पर ये होने के बाद भी और मतलब कुछ नीचे ब्रेकडाउन नहीं किया, बट स्टिल इस लेवल को तोड़ा भी नहीं अभी। ओके, तो ये आपके सामने कॉन्टेक्स्ट क्लियर हो गया है कि मार्केट बिग बार्स को भी फॉलो कर रही है, बस हमें एक फॉलो थ्रू चाहिए। और ये जो एरिया है ये एक इनसाइड बार है। सो इसका मतलब क्या है कि इस रीजन के ऊपर नीचे एक बड़ा मूव आ सकता है। क्लियर? ऊपर डाउट है मुझे, नीचे आ सकता है। ऊपर क्यों? क्योंकि एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है, दूसरा यहाँ पर है। अनलेस अनटिल ये दोनों के दोनों एक गैप के साथ क्लियर हो जाए और मार्केट धीरे धीरे ऊपर निकल जाए, राइट। सो कल अपन कैसे ट्रेड करने वाले हैं, सबसे पहले नीचे की तरफ की बात करते हैं। सो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर अगर मार्केट कल ब्रेक देती है और थोड़ा टिकती है और नीचे निकलती है तो ये एक बहुत अच्छा सेल होने वाला है, आप ध्यान रखिएगा। ओके, और अगर पहली कैंडल इस रीजन को ब्रेक करती है तो चांसेस हैं कि मार्केट नीचे ही जाएगी, बट मैं जनरली पुल बैक सजेस्ट करता हूँ। बट कल के दिन पे मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर 50% पोजीशन बनाऊँगा। अगर मुझे यहाँ पर लगा कि एक अच्छा बार बना है, एक बड़ी कैंडल वाला बार बना है, सो मैं यहाँ पर शायद पोजीशन बनाऊंगा, बट क्वांटिटी अपनी 50% रखूँगा कि अगर एस एल बी हिट हो गया तो मैं दोबारा री एंट्री कर सकता हूँ। ओके, सो ये एक सीन है। आज मेरा एस एल हिट हुआ था, अभी मैं आपको दिखाऊंगा, सो आप देखना उस चीज़ पे। सो इसलिए मुझे कल कॉशियसली चलना है, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा कॉशियस नहीं रहूँगा तो जो मैंने इस महीने में गेन्स किए हैं वो उस वाले अकाउंट में सारे फेड आउट हो जाएंगे, जो कि मैक्सिमम लोग गलती करते हैं। तो वो चीज़ नहीं करनी है, हमें सस्टेनेबिलिटी के साथ इस अकाउंट को बढ़ाना है। सो नाउ ये हो गया, यहाँ पर मार्केट नीचे आ सकती है। जो पहला आपका रेजिस्टेंस आएगा वो आएगा 19600 का, और उसके बाद आए, सॉरी सपोर्ट आएगा, उसके बाद आएगा 19560 का एंड देन 19520 का, अगर ये ट्रेंड लाइन टूटती है तो। ओके, सो ये तो हो गया अपना नीचे का गेम प्लान, ऑल सेट, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट गेम प्लान क्या बनेगा, अब हम गेम प्लान बनाते हैं। अगर प्राइस यहाँ पर ही कहीं ओपन होती है, नीचे नहीं तोड़ती है, तो आपने क्या करना है। देखो पहली बात, अगर आप ध्यान दोगे ये क्या बन रहा है, ये एक इन्वर्टेड फ्लैग ले लो आप, जो भी आपको लेना है उस टाइप का पैटर्न बन रहा है। तो इन्वर्टेड फ्लैग ले रहा है तो जो जहाँ से इन्वर्टेड फ्लैग बन रहा है, जो कि ये रीजन है, जब तक ये क्रॉस नहीं होगा, ये रीजन आता है 19750 के पास, जब तक ये रीजन क्रॉस नहीं होगा मार्केट में बुल्स एंट्री ढंग से लेंगे नहीं। अब इसके पीछे रीज़न क्या है, 5 मिनट का चार्ट देखते हैं और प्राइस को और ढंग से समझते हैं। देखो सबसे पहली चीज़, मैं आप सब लोगों को डिसीजन पॉइंट्स के बारे में बताता हूँ कि ये जो ओपन प्राइस होती है, मतलब बेसिकली ओपन कैंडल जो होती है, इसमें जो हाइज बनते हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। यहाँ पर क्या हुआ है, मार्केट ने क्या किया है, दोबारा इस हाई को रिक्लेम करने की कोशिश की और फिर मार्केट दोबारा से नीचे आ गए, उसके बाद मार्केट फेड आउट हो गई। बेसिकली यहाँ पर जो भी अटेम्प्ट्स मार्केट ने देने की कोशिश की वो फेड आउट हो गए। क्लियर है, ऊपर जाना फेड आउट हो गया। अब पोजीशन नीचे की है। अब बेसिकली जो बॉल है वो बेयर्स के कोर्ट में है, ये कितने लेवल पे नीचे लेके जा सकते हैं वो अपने को देखना है। ओके सॉर्टेड। सो अब मैं बात कर रहा था बाइंग की। बाइंग हम कब करेंगे, जब मार्केट इसके ऊपर एक कैंडल पे नहीं, खुला, ऊपर आया, साइडवेज हुआ, फिर निकला, तब हम बाय करेंगे। वाई? आप यहाँ पर देखिए मार्केट इधर एक भी पैटर्न ऐसा नहीं दिखा रही है कि मार्केट आराम से इस रीजन को क्रॉस कर ले। यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट अटकेगी और अगर अप मूव आया भी तो उतना स्विफ्ट नहीं आएगा, थोड़ा रुला धुला के आएगा, आएगा बट थोड़ा रो धो के आएगा। और आपके टारगेट्स भी जो होंगे वो इस टाइप से आने वाले, 19800, उसके बाद 19780 एंड देन इसके ऊपर के रीजन्स। नीचे थोड़ा ईजी है, ऊपर थोड़ा मुश्किल है। वाई? बिकॉज प्रेशर जो है वो ये कैंडल्स लेके जा रही हैं। बुल्स इस टाइम पे अंडर प्रेशर में है और जो बेयर्स हैं पूरी बॉल उनके पास है। कॉन्टेक्स्ट आपको समझ में आ गया होगा, आई होप प्लान भी समझ में आ गया है कि आपको किस तरीके से प्ले करना है यहाँ पर। अगर मार्केट यहीं पर कहीं रहती है तो आप कुछ नहीं करेंगे। सेल की प्लानिंग अगर बनती है तो यहाँ पर मार्केट क्या करेगी, लोअर हाइज बनाएगी और मोस्ट प्रोबेबली लोअर लोज बनाएगी। हमारे लिए मेन है लोअर हाइज। अगर लोअर हाइज बना रही है तो एक अपॉर्चुनिटी आएगी। इस ब्रेक से पहले भी मार्केट एक अपॉर्चुनिटी दे सकती है अपने आप को घुसने के लिए, यार ध्यान रखिएगा इस बात को। ओके, बाइंग इसी के ऊपर है, इस रीजन में ये नो ट्रेड जोन है बाय के लिए, मतलब कॉल बायर्स के लिए ये नो ट्रेड जोन है। आप यहाँ बाइंग सेलिंग नहीं करेंगे। कहाँ पर? 19750 से लेके 19700, ये रीजन को आप मत छेड़ना, इसमें प्रॉब्लम हो सकती है। बहुत लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अगर ऐसे कैंडल बन गई तो सोचेंगे यहाँ से बाय कर लेंगे, यहाँ ट्रैपिंग हो सकती है, ध्यान रखना। अगर प्ले भी करना है तो कम क्वांटिटी में ट्रेड करो। ओके, जिनके पास कैपिटल कम है आप अपने बैटल्स चुनिए जहाँ पर मार्केट आपको ट्रेड दे सकती है। ठीक है, मैंने आपको बता दिया ए और B. So I hope context is clear. अब आते हैं बैंक निफ्टी के पास। बैंक निफ्टी में क्या प्लान है समझते हैं इस चीज़ को। बैंक निफ्टी का डेली चार्ट आप देख सकते हैं, इसमें कुछ अलग ही कहानी चल रही है। 43,600 बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, ऊपर गई, बट रीटेस्ट नहीं किया। अब वापस मार्केट नीचे आ गई। जब ये मार्केट रीटेस्ट नहीं करती है तो चांसेस होते हैं कि ट्रेड वापस नीचे की तरफ आए। सो 15 मिनट का चार्ट देखते हैं। 15 मिनट के चार्ट पर आप देखो यहाँ क्या हो रहा है। मार्केट ने क्या किया है, अगर आप यहाँ देखेंगे high lower high lower high, ये पैटर्न चल रहा है यहाँ पर मार्केट का। और मार्केट यहाँ पर क्या कर रही है, कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। ना ही ये आप देख, अगर आप यहाँ देखेंगे ये, ये आप प्रीवियस डे का लो था, इसके नीचे आई मार्केट, दो इनसाइड बार नहीं बनाया, बट मार्केट यहाँ क्या कर रही है, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। सो अब हम लोगों को क्या देखना है, 43,600 के नीचे एक अटेम्प्ट दे दिया, दो अटेम्प्ट दे दिया, रीटेस्ट दे दिया, एम पैटर्न भी बना दिया। सो कल अगर प्राइस यहाँ पर कहीं खुलती है तो चांसेस हैं कि प्राइस नीचे जाएगी, बिकॉज दो बार रीटेस्ट दे दिया है मार्केट ने। अब कोई भी प्राइस अगर अपने को यहाँ मिलती है, यहाँ मिलती है और फेल होती है ऊपर जाने से, तो यहाँ पर सेल की अपॉर्चुनिटी बनेगी। बाय हम लोग का प्लान करेंगे, बाय अपना प्लान होगा जब प्राइस 43,750 के ऊपर रुक के फिर पास करती है तब पहला टारगेट होगा हमारा 43,900, उसके बाद प्राइस कवर करेगी 44,000 और 44,100 को।
ये आप समझ जाइए। प्रेशर नीचे की तरफ ही है। अभी रिसेंटली बड़े बार्स जो बन रहे हैं, चांसेस बहुत कम है कि मार्केट आसानी से इन बार्स को निकाल दे। जो नियरेस्ट प्रेशर है वो ये है। प्राइस, अगर प्राइस ने ऊपर जाना है तो इस बार को पहले नलिफाई करना होगा, और प्राइस ने नीचे जाना है जिसके चांसेस ज़्यादा हैं तो प्राइस ऐसे करके नीचे जा सकती है। तो आप ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। ये बार आपकी कल सारी की सारी स्ट्रैटेजी को बताएगा। क्लियर? ओके, अब आते हैं हम फिन निफ्टी पे। फिन निफ्टी की कहानी भी बिल्कुल बैंक निफ्टी जैसी है। कल एक्सपायरी है एंड अगर आप फिन निफ्टी में देखेंगे इनसाइड बार बनाए तो बैंक निफ्टी से ज़्यादा इंपैक्ट फिन निफ्टी में आ सकता है। तो आप ध्यान रखिएगा कि बिकॉज इनसाइड बार जो होते हैं ना वो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। ये मैं प्रीवियस डे हाई लो मैंने मार्क कर दिया, पूरे दिन मार्केट इसी रेंज के अंदर रही है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पर इस कैंडल के बाद कोई भी ऊपर का रीअटेम्प्ट नहीं गया है, 50% से ही प्राइस घूम रही है। सो, कल भी आप लोगों के लिए ये जो रीजन है, यहाँ पर अगर प्राइस खुलती है और रेड कैंडल बनाती है तो यहाँ एक सेल अपॉर्चुनिटी बन सकती है। एक अपॉर्चुनिटी जैसे ही प्राइस इस रीजन को तोड़ती है, 19470 के रीजन को छोड़ती है, तो यहाँ पर एक और आपका सेल अपॉर्चुनिटी बनेगी। वाई? बिकॉज इनसाइड बार का ब्रेक हो रहा है और आपका पहला जो टारगेट है वो 19420 के पास आएगा। क्लियर? ओके, अब बाय, मैंने आपको बाय का बताया, बाय इसी रेंज, रेंज के ऊपर जैसे बैंक निफ्टी में प्लान था वो, एंड अल्टीमेटली पहला टारगेट होगा 19650। इसके ऊपर अगर प्राइस टिकी तो प्राइस कहाँ चेक करेगी, प्राइस इसकी क्लोजिंग को चेक करेगी 19720। दो एक चीज़ का ध्यान रखना, प्रेशर ये कैंडल और उसके बाद ये कैंडल बना रही है, ये नलीफाई हो गई है, ये तो मतलब इसका कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ बिकॉज इसके 50% पे भी मार्केट टिक नहीं पाई है, नीचे आ गई तो ये हो गया इनवैलिड। बट ये जो कैंडल्स हैं, ये कैंडल हो गई और ये कैंडल हो गई, इसके 50% पे अभी भी रेजिस्टेंस आ रहा है। इसका मतलब क्या है, ये वैलिड कैंडल्स हैं। ऑल सॉर्टेड, ठीक है। तो ये हो गया आपका एनालिसिस। सो मेक श्योर आप ढंग से ट्रेड करें। एक बार मैं आपको अपना आज का दिखा देता हूँ ट्रेड, एक सेकेंड, एक बार रिफ्रेश और कर देते हैं। आज का मेरा अकाउंट में नुकसान कितना है, आज का है छोटा सा नुकसान है, अठारह सौ रुपये का नुकसान है, ज़्यादा कोई नुकसान नहीं लिया मैंने। चार लॉट में ट्रेड किया था और ये भी ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं थी मेरे को, बट, uh, मैंने क्या किया था मैं आपको बताता हूँ। एक बार बैंक निफ्टी, सॉरी निफ्टी खोल लेते हैं। निफ्टी के अंदर मेरा जो ट्रेड बनना था वो यहाँ पर था, बट आज मेरी तबीयत ख़राब थी, मेरी और मेरी डॉटर दोनों की तबीयत ख़राब थी। सो इस वजह से मैं एंड में यहाँ पर कहीं पर आया हूँ। तो मैंने इधर एक ट्रेड लेने की सोची कि डब्लू पैटर्न टाइप कुछ बन रहा है, एक ट्रेड लेके देखते हैं, क्या पता यहाँ पर या यहाँ तक मार्केट टेस्ट कर दे। सो एक ट्रेड आ जाए अपना अच्छा सा, वो नहीं आया, एस एल हिट हो गया अपना। प्राइस ने कोशिश भी की ऊपर आने की, बट जो मूवमेंट यहाँ पर फ्लिपिंग हुई है ना बहुत ज़्यादा थी, तो इसलिए मैंने एक एंट्री से ज़्यादा यहाँ पर ली नहीं। दो गोल्डन एंट्री यहाँ पर थी। वाई? बिकॉज ओपन कैंडल जो है उसका हाई टेस्ट हुआ था और फेल हुआ था और, और एम पैटर्न बनाया है, तो बहुत अच्छी एंट्री थी, वो मैंने नहीं ली, तो मैं उसमें कुछ कह नहीं सकता अब आप लोगों को।
तो ये था मेरा ट्रेड। एंड अगर आप लोग भी इंटरेस्टेड हैं Wise Stock Research की कम्युनिटी ज्वाइन करने के लिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप मेरी टीम से कनेक्ट कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं कैसे आप ज्वाइन करना है, क्या उसका क्राइटेरिया है ज्वाइन करने का, वो आपको सब बता देंगे। मेक श्योर आप व्हाट्सएप ही करें, कॉल ना करें, उस कॉल को रिसीव नहीं करने वाला, व्हाट्सएप मैसेज पे ही आपके पास रिप्लाई आएगा। Okay, I hope this helps. अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें एंड मुझे बताइएगा वीडियो कैसी लगी एंड आप क्या एनालाइज कर रहे हैं। Thank you for watching and I will see you in the next one.